जय माता दी दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने पसंदीदा चैनल पर। मेरे प्यारे दोस्तों, कल दिल्ली बाजार ने 30 के साथ खेल शुरू किया। फरीदाबाद में चौंसठ, गाजियाबाद में 38, गली में 40 और दिशावर में आज सुबह 26 देखने को मिली है। मैंने जो आपको कल अंक गणित बताया था, क्रॉसिंग के अंकों की बात करोगे तो दिल्ली बाजार में 30 पास हो गई, गाजियाबाद में क्रॉसिंग के रूप में 38 पास हुई है। दो जगह पर आपका खेल सफल रहा है। विद लोकेशन बात करोगे तो भाई विद लोकेशन यहां पर जीरो का अंक पास रहा है। विद लोकेशन यहां पर हमारी जीरो तीन दे रखी है, तीस आई है। आपको हमेशा से बताया जाता है कि अलट और पलट जरूर खेलिएगा, मजबूत है। गाजियाबाद में अड़तीस खुली है, तिग्गी मेरी कंफर्म थी यहाँ पर, लेकिन तेईस तिहत्तर के साथ, और अड़तीस मैंने कहाँ रखी है, फरीदाबाद में, कि भाई तैंतीस के सामने फरीदाबाद अड़तीस मार सकती है, लेकिन गाजियाबाद ने खुद की तिरासी को अड़तीस कर लिया। उम्मीद करता हूं यहाँ की तिग्गी आपको फायदा दिलाकर गई होगी, और अगर आपने थोड़ी सी भी बुद्धि लगाई होगी तो अड़तीस बना ली होगी। गली में चालीस खुली हुई है, सैंतालीस और चवालीस का चौवा मजबूत था, उनतीस और बाईस की दुग्गी मजबूत थी। चौवा यहां पर दिया हुआ है दुग्गी के साथ कि भैया दुग्गी और चौवा दोनों अंक बढ़िया हैं, खेल के देख सकते हो। चौबीस के ऊपर फायदा मिला होगा, उम्मीद करते हैं। दिशावर में भैया इक्कीस की फैमिली खुली है, इक्कीस की राशि छब्बीस होती है। हमें कोशिश थी भैया इक्कीस पे इकहत्तर मार सकता है, राशि इकहत्तर भी इक्कीस की होती है, लेकिन कंपनी ने रिपीट की जोड़ी बासठ को छब्बीस करके खोल दिया। बढ़िया दिन रहा, बढ़िया अंक गणित रहा। परमपिता परमेश्वर से इसी सब चीज की प्रार्थना रहती है कि भाई लोगों को फायदा होना चाहिए, लोगों का कुछ बढ़िया काम बनना चाहिए। आज किस रूप में काम बन सकता है, कौन सा अंक कैसे मजबूत रह सकता है, अच्छे से सुनिएगा, समझिएगा, उसके बाद इस्तेमाल करने का विचार बनाइएगा। तो सबसे पहले क्रॉसिंग की बात करेंगे। क्रॉसिंग के अंकों में आज का जो सबसे बेहतरीन अंक है वो है आठ का, इसके अलावा पंजा, इसके अलावा सत्ता, इसके अलावा तिग्गी, इसके अलावा छह का अंक और इसके अलावा एक चौवे का अंक। ये अंक मेरी समझ में आ रहे हैं। मैंने एक चीज यहां पर नोट की है, आपको बताना चाहता हूं। दिल्ली बाजार, फरीदाबाद, गाजियाबाद, गली, आज सात तारीख है, छह दिन में सिर्फ गाजियाबाद ने एक बार इकसठ खोला है, इक्के का अंक इस्तेमाल किया है। अन्य बाकी इसके अलावा ना दिल्ली बाजार, फरीदाबाद, गाजियाबाद, गली में कहीं पर भी इक्के का अंक नहीं खुल रहा। सिर्फ और सिर्फ दिशावर ने इक्के के अंक का इस्तेमाल किया था इक्यावन और इक्कीस पे, तो इसलिए इक्के के अंक से दूरी बनाई है। इसके अलावा जो अंक बढ़िया रह सकते थे आपके साथ साझा किए हैं, तो ये चीजें ध्यान में रखकर चलना। खुल जाएगा तो वो बात की बात है, लेकिन जो मजबूत बन रहा है सबसे पहले उस पर विश्वास दिखाएंगे, वहां पर चलेंगे जहां से पासिंग मिलने की, सफलताएं मिलने की उम्मीदें ज़्यादा हैं। तो ये चीज़ें आपको मजबूती से फ़ायदा दिला सकती हैं। अब यहां से बढ़ते हैं फटाफट से विद लोकेशन खेल की तरफ। दिल्ली बाजार में तीस के ऊपर क्या कुछ उम्मीद कर सकते हैं, तो भाई तीस के ऊपर उम्मीद कर सकते हैं एक ट्रिक जोड़ी की जो है उनतालीस की।
तीस के ऊपर उम्मीद कर सकते हैं कि अगर ज़ीरो रिपीट कर गया तो पचास पे बढ़िया बनेगा और यहाँ पर डबल ज़ीरो पे। अब जो क्रॉसिंग खेलेगा ना वो पचास को और डबल ज़ीरो को ऐड कर लेना और भाई उनतालीस को ऐड कर लेना, क्योंकि क्रॉसिंग में आपका नहला नहीं है, ज़ीरो नहीं है। जो जोड़ी जहां मजबूत बन रही है उसका वहां पर इस्तेमाल किया जाएगा। क्रॉसिंग अपनी जगह पर काम करेगी, जोड़ियां अपनी जगह पर काम करेंगी। इसलिए जो भी भाई वीडियो को देख रहा है पहले ये समझ ले कि भाई कौन सी जोड़ी कहां पर किस अंक के साथ काम कर सकती है, उसके बाद क्रॉसिंग खेलने का विचार बनाएगा, उसके बाद ही आप क्रॉसिंग में अपना हाथ डालिएगा। क्योंकि बिना खेल को समझे, बिना जोड़ियों को समझे आप या तो जोड़ी खेलें या क्रॉसिंग खेलें तो आपको मज़ा नहीं आएगा। गेम फेल हो या पास हो आपको कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए पहले खेल को समझिएगा, अच्छे से जानिएगा, उसके बाद विश्वास बने तो इस्तेमाल में लीजिएगा। अब यहाँ से बढ़ते हैं फरीदाबाद पे। फरीदाबाद में चौंसठ के ऊपर क्या कुछ खास रह सकता है भाई? तो चौंसठ के ऊपर एक ट्रिक जोड़ी बन रही है चौंतीस की, जो कि आपको फ़ायदा दे सकती है। इसके अलावा एक भाई छियालीस बहुत मजबूत बन रही है और एक छत्तीस बहुत मजबूत बन रही है। उम्मीद लग रही है यहाँ पर कि भाई कंपनी छः का अंक ले सकती है दोबारा से, बाहर की तरफ जा सकता है ये वाले को देखते हुए। और 26 से 36 का समीकरण बहुत बढ़िया है। 26 से चौंसठ पे 46 मार दे खुद की फैमिली का, जैसे तिरासी का 38 करा गाजियाबाद ने, हो सकता है फरीदाबाद चौंसठ का 46 कर दे, कोई बड़ी बात थोड़ी है, खेल का हिस्सा है। दिशावर भी तो बासठ का 26 करके गया है। आप देखो ना, खेल का पैटर्न यही तो है, कहीं और से थोड़ी आया। गाजियाबाद ने पहले पैटर्न चेंज किया, उसके बाद दिशावर उसी पैटर्न पर आ गया, अपनी जोड़ी को पलट में खोल दिया। तो दोस्तों इसी तरीके से खेल चलता है और यही चीज़ें आपको समझनी सीखनी है कि कब कंपनी कैसे काम कर सकती है या कर रही है। अब यहां से बढ़ते हैं गाजियाबाद की तरफ। गाजियाबाद में 38 के ऊपर क्या कुछ खास रह सकता है? 38 के ऊपर पूरा जोर लगाएंगे गेम पास कराने के लिए। सबसे पहले जोड़ी बनेगी 48 की, अट्ठा यहाँ पर बढ़िया रह सकता है। इसके अलावा यहाँ पर एक पिचासी का समीकरण बहुत बढ़िया बनेगा। कल भी मैंने तिरासी के ऊपर पिचासी रखी थी, आज भी मैं 38 के ऊपर पिचासी का समीकरण रखना चाहता हूँ। और इसके अलावा यहाँ पर सत्तावन का खेल बहुत मजबूत बन रहा है और साथ में एक सतासी का खेल। अगर आपको जोड़ियाँ पसंद आ रही हों तो मैं हमेशा आपको कहता हूँ कि भाई जब कभी आपको बाहर का अट्ठा दिखे ना तो समझ लेना कि या तो अट्ठा कंपनी रिपीट कर सकती है या कंपनी पंजे पे खेल लेकर जा सकती है और या फिर कंपनी सत्ता लेकर आ सकती है। मानता हूं अंक ज़्यादा होंगे लेकिन चीज़ें सफल होने में भी ज़्यादा आएंगी। यहाँ पर अट्ठा पंजा सत्ता मैंने देख लो अड़तालीस पिचासी सतासी का खेल रखा है, पंजे पे सत्तावन पिचासी बनाई है, सत्ते पे मैंने सत्तावन सतासी बनाई है। आपको जो जानता हूँ वो बताता जाता हूँ। अगर आपको इन सब चीज़ों से फ़ायदा मिले तो बहुत बढ़िया बात है, अगर फ़ायदा नहीं मिलता, नहीं सीख पा रहे हो तो भाई कोशिश करो सीखने की, समझने की, क्योंकि जितना सीख लोगे जितना समझ लोगे वही काम आएगा। कभी ना कभी तो ज़रूर काम आता है कोई भी चीज़ अगर आप सीखते हो तो।
अब यहाँ पर एक चीज़ और है जो हमेशा आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि भाई कुमार भाई जो भी अपना खेल है इनके पास लिखवाइए, जो भी आपका काम है इनको दीजिए, इनके पास फ़ायदा लीजिए। आपका गेम पास होता है तुरंत पेमेंट होती है। तो दोस्तों ऐसी जगहों का हमेशा लाभ लिया जाता है और आपको इनका व्यवहार पसंद आए, काम पसंद आए तो और भी लोगों को जुड़वाइए और भी लोगों के साथ इनको लेकर चलिए। अब यहाँ से बढ़ते हैं फटाफट से गली के खेल पे। गली में भाई 40 के ऊपर क्या कुछ उम्मीद कर रहे हैं, तो भाई 40 के ऊपर उनचास का खेल बहुत बढ़िया बन रहा है। और एक आखिरी जोड़ा ट्राई करेंगे आज 7 तारीख को। अगर आज जोड़ा ना खुला तो फिर मेरे हिसाब से आने वाले दिनों में 4-5 दिन जोड़ा बंद रहेगा, क्योंकि ट्रिक पैटर्न है, ट्रिक पैटर्न पे हमेशा कंपनी काम करती है, तो कहीं ना कहीं चौवे का अंक बढ़िया रहेगा। तीसरा चौवा यहाँ पर उम्मीद कर सकते हैं 24 के बाद 40, 40 के बाद उनचास या 44। अगर पसंद आए तो इस्तेमाल कर लेना, अगर लगे कि भाई आज खेल थोड़ा सा डामाडोल वाला है तो रोक देना। मेरे हिसाब से तो भाई बहुत बढ़िया है, ओके टेस्टेड की रिपोर्ट है कि हाँ भाई फ़ायदा मिल सकता है। अब आपको देखना है कि आपको इसमें फ़ायदा दिख रहा है या नहीं दिख रहा। बात करते हैं दिशावर की। दिशावर में ट्रिक सेम रहने वाली है, 26 के ऊपर इक्के का खेल मजबूत रहेगा। सबसे पहले 61 पे, 51 पे, 15 पे रखो आप, आज 15 पे रखो, जैसा खेल चल रहा है उसके हिसाब से चलेंगे, जैसा देश वैसा भेस वाली बात, ठीक है। और साथ में एक 54, यहाँ पे ये खेल मजबूत बन रहा है। सुबह ना पंजे पे ज़्यादा विश्वास है, इक्का बैकअप में रखना मजबूत रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये 54 बहुत बढ़िया बन रही है, 15 बहुत बढ़िया बन रही है, 61 मैंने बताया जिस तरीके से कंपनी इक्के छक्के इक्के छक्के का इस्तेमाल कर रही है, किसी भी घड़ी कंपनी 16 61 का घर दिशावर को दे सकती है। ये चीज़ें नज़र में रखनी है। बहुत अच्छे तरीके से वीडियो बना दिया है, समझा दिया है। पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करना। आपका आपका जो प्यार है, जो आपका सपोर्ट करने का तरीका है ना, इसको और मजबूत करो और थोड़ा सा सपोर्ट करके वीडियो को बढ़ाओ, हौसला अफजाई करो। इन्हीं शब्दों के साथ कल फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए सभी भाइयों को राम राम, नमस्कार, ढेर सारा प्यार।